हेलो फ्रेंड्स नमस्कार दोस्तों इस समय पॉने नौ बज रहे हैं सुबह के और मेरी चाई पे चर्चा शुरू है आप लोगों के साथ कभी-कभी ऐसे छोड़ सुबह सुबह ऐसे मूड में उठता हूंगी छोटी आंके करने का मन करता है रहां है चोटी आंके सही जिसकी वज़े से लोग सीगर्ट पीते हैं औस चोटी आंखवाले लोगों को बहुत पसंद नहीं करता है और चोटी आंख आना आखें वालों को बहुत पसंद करते हूं इसको बीडिटेल में आगे कभी बताऊंगा लता मंगेशकर माइकल जैक्सन बाल ठाकरे अब्दुल कलाम विनोध खन्ना दिलीब कुमार और जै ललिता और देवानंद और विलास राव देशमुख इन सब में कॉमन बात क्या है इन सब में कॉमन बात क्या है यह सब मर चुके ध्यान देना किसी जिन्दा का नानाम डाल दी हो मैंने एक बार कोवीट पे कोवीट चल रहा था और हम लोग गोवा में ही थे गोवा में शिफ्ट हो चुके थे टो मैं गीटार सीखता था तो एक गीटार था दुन शिखता था कोई ना कुझी तो मैंने जन्गनमन की धुन सीखी है तो मैंने जन्गनमन की धुन के उपर गिटार बजाया, अब भूल किया हूं मैं, तो उसको मैंने रिकॉर्ड किया, अब मैंने कहिए इसको क्या डाले तो मैंना उस कोवीड की वज़े से इतने लोग मर गए थे उस समय, बड़ी-बड़ी उनकी फोटो मैंने उसमें लगाएगे, पीछे मेरा गिटार चल रहा और उनकी फोटो चल रहे है वीडियो में, उसमें एक जिंदा सेलिब्रिटी की फोटो डाल दी मैंने, क्योंकि वो न्यूस आएगी वो मर गया, मैंने भी डाल दी, तो तब सीखा की भी मतलब इतनी कि अलागी मैं ऐसा करता नहीं हूं, पर पता नहीं कि किस वज़े से मैं को विश्वास हो गया कि यार यह मर गया होगा, इतने लोग मर रहे थे, यह भी मर गया होगा भाई, इसे ने बोला भाई, यह तो जिंदा है, मैंने का अभी तक, थोड़े दिन रुख जाओ, मुझे वीडियो मैडिट करने की जरौती नहीं बढ़ेगी, तो यह जितने भी लोगों का मैंने नाम लिया, यह लोग अपनी फिल्ड में काम्याब लोग है, थे, अब यह थे हो चुके हैं, और यह नहीं है, यह मर गए, शुश्मा सुराज, अरुन जेठली, लग जिन लोगों को देखके लगता था कि यह तो अभी बहुत यंग है और अभी तो यह और 10-20 साल जिन्दा रहेंगे, यह मर गए, तो आपको क्या लगता है कि आप जिन्दा रहो गए, मैंने देखा कि मतलब में को ना कई बार, मेरे अंदर भी नेगिटिविटी होती ही, कही ना गई, थोड मतलत कुछ और किया जाए, मतलत कुछ और समस्दार बनाजाए, या ज़्यादा कुछ अचीव किया जाए, मैं अपने आप में बात्शाइभी हूँ, जितना मेरे मेरे में अचीव करने की शमता है, अभी तक कहणा चुक्छा हं। मैं जानता हूँ कि मैंने अपनी परिस्तितियों को पहले से और नियंतरित किया होता है लोगों को और पहले छोड़ा होता तो शायद मैं आज जहां हूँ यहां से दस गुना आगे होता है पर ठीक है फिर भी जहां पे है कोई अफसोस नहीं है मतलब बादशाओं वाला जीवन जी रहा हूँ कि जो चाहता हूँ वो करता हूँ और अपनी जिंदिविए अपनी शर्तों पर जी रहा हूं ठीक है तो जब इस तरह के थौट्स आते हैं मेरे मन में तो मैं कहता हूँ कि करोड़ों में लोग जानते थे सब कुछ था इनके पास पर इनको फिर भी जो यह कर सकते थे जितना कर सकते थे उतना इन्होंने किया आपने जीते जी और चल दिए देवानंद आखरी टाइम तक एक्टिव थे राम जेट मलानी इतनी बुजुर्ग एज में होते हुए भी व करने भी देगे। और रेंम आ अहां इसी में इसलिए बहां में आधर देषी के बाद कर घचानम के आपलोग को ड़ा वों कर जीवन को लें서els का व्यक्राकिश्वमान आज क्कुत आज और इन कीकैंने कि किसी को कुछ भी बूरा बूलन देखरहु नोग तक जीवन को लहें इंकी तारीफ कर दो बाल ठाकरे को मुंबई का ढाला सब्स टारीफ करोड़ा करो उनकॉ झायजयकार करो या उनको बुरा मौलापूलो क्या उनको मालूम पड़ेगा नहीं मालूम फड़ेगा नहीं मालूम पड़ेगा ANT mechanicson तीन ऐसे लोग थे जब मतलब में कई बर बहुत पहले हम लोग ऐसे कि यार दोस्त बैठे बात करते थे तो मैं कहता था यार माइकल जैक्सन और बाला साहिब ठाकरे और लता मंगेशकर जब यह लोग मुरेंगे तो क्या होगा मतलब ऐसे लगता था कि यार दुनिया में हाहा यह मर गए कहीं कोई पत्ता भी नहीं हिला थोड़े दिन के हो लड़ के बाद माइकल जैक्सन के टाइम पर काफी न्यूस चली थी जिसकी भी डेथ हुई सब के हो लड़ के बाद शो मस्ट गो उन जिन्दी फिर चल रही है साउथ में फिल्म स्टार्स को या पॉलिटिशन को भगवान की तरह टीट करते हैं और जब उनकी डेथ होती ही तो कई लोग तो स्वसाइड कर लेते हैं और उससे भी फरक्या बढ़ता है जो जैसा है वो वैसा चलता रहता है तो मैं यह कहना चाहरा था कि जब यह लोग नहीं रहे तो हम भी नहीं रहेंगे है ना ऐसा तो है नहीं कि अगर आपने इनके लेवल की पावर इखटी कर ली पैसा इखटा कर लिया तो आपके 10-20 साल बढ़ जाएंगे बल्कि घट और जाएंगे विलासर आफ देश्मुक का मैंने नाम लिया जो महाराश्टर के सीम भी रह चुके कितने फिट दिखते थे अचानक कैंसर डिटेक्ट हुआ और उनकी मौत हो गई एक नाम और लेता हूं सुधान्शू रॉय आइटिंक सुधान्शू रॉय आप करेक्ट करना गलत हो कुछ यह महाराश्टर में मुंबई के बहुत बड़े पुलिस ओफिसर थे 26-11 में भी इन्होंने जाच वांच में काफी सपोर्ट किया था और मतलब सिंगम टाइप है कि तो आप लोग कि你看 भाग रहे है किस चीज का डर लगासामाज का पैसों का पैसा नी होगा पैसा ने होगा भार भाळ में जाे पैसा 10-20 साल, अगर सब कुछ सही रहा तो एक आदमी की एवरेज़ साथ से सतर साल है, इंडिया में तो कम ही है, compared to other countries, कुछ साल, कुछ दशक आपने जिंदा रहना है, वो भी अगर सब कुछ सही रहा तो, मतलब मेरे का मेरे कोई future planning नहीं है, मेरे अगर अभी इस वीडियो के बाद मुझसे एक पल पहले पूछा जाए कि यार कुछ मिस कर रहे हो, कुछ छूट गया, कोई आखरी इच्छा है, मैं बोलूगा भाड में जाओ, आखरी इच्छा कुछ नहीं है, जो था वो किया, मेरी कोई आखरी इच्छा नहीं है, मेरा कोई goal, laksh target नहीं है, पहले थे कभी जब मेटलिस्टिक था, अभी यह है कि खाना पीना है, मस्त रहना है, अपने आपको खुश रखना है, आनन्द मेर रखना है, लाइफ को बड़िया तरीके से जीना है, अगर आपने quality लाइफ जी, तो आप अपने 50 साल, 60 साल में 200 साल की जिन्दी जी लोगे, आपको मालूम में कस्ट है, बोरिंग है, दुखी जिन्दगी है, तो आपका समय कटेगा नहीं, कटेगा नहीं आपको लगेगा यार मैं तो सालों से एक ही काम कर रहा हूं, जिन्दगी कटी नहीं रही है, खतमी नहीं हो रही है, कैसे करें, और जिन्दगी मजेदार होगी ना तो आपका दिन यूँ खतम हो जाएगा मुझे ऐसा लगता है मेरा दिन जो है वो 15-16 घंटे गाए मैं तो दिन कम पड़ते हैं एक दिन में जब करता कुछ नहीं है कल होटल के मैनेजर से बात उड़ी थी ऐसे में नीचे गुजरा वो खड़े थे तो बातचीत होने लगी तो करें सर क्य करते हो आप रूम में कोई लैप्टॉप में कोई ट्रेडिंग ट्रीडिंग तो नही करते हुए मैं की läuft कि लॉंग स्थे वाले सबस्क्राइब कर जितने भी रुके तो अपनी लाइव से डर को बाहर निकालो हर दिन को ऐसे जीओ जैसे वो आपके जीवन का आखरी दिन है आपके बच्चे क्या करेंगे ये बच्चों के उपर निर्भर करता है चिडिया अपने बच्चों को पंग खुलने तक समबालती है आप इस बात को अपने भेजे में डालो कि चिडिया अपने बच्चों को उड़ने की ट्रेनिंग नहीं देती हो खुदी पंग खुलते उड़ जाते हैं मचली के बच्चे को तेरना नहीं सिखाया जाता पर आप तो उनसे बहुत बैटर हो आपके पास IQ है आपके बच्चों के पास आइक्यू है तो आप कहां आपने बच्चों का बोज ले रह various biggest personal आप creator क्यों बन रहे हो इसकी वज़े से फिर आपको पैसा चाहिए पैसे के लिए फिर आप गुलामी करते हो फिर आप डरते हो मैं बिल्कुल नहीं कह रहा हूं पैसा मत कमा इसका यह मतलब ही नहीं कि पैसा मत कमा खूब पैसा कमा बस अपनी basic need जो nature ने आपके लिए डिसाइड करी है उसमें जो basic need में भी बहुत changes आ चुकी है उसके इलावा पैसों के बारे में सोचो मत आ रहा है आने दो कि आ रहा है आने दो जा रहा है जाने दो नहीं आ रहा है नहीं आने दो आपको जितने जरूरत है बें समाजिक प्राणी तो नंगे तो घूमोगे नि तो कपड़ों का इंतजाम कर लो यह कहां लिखा कि कपड़े बैनेटरन की टीशल्टी होनी चाहिए या लिवाइस की ज बच्चों की करना बंद कर दो, आप उनको बैसाखी दे रहे हो, और कुछ नहीं कर रहे हैं, पढ़ लिख लो, भविष्य बन जाएगा, वरना क्या करोगे, मुझे लोग बोलते हैं, आप अपने बच्चों को बढाते नहीं हो, अगर उनको डॉक्टर्न इंजिनियर बनना हो डॉक्टर बनके इंजिनियर बनके गुलामी करने से अच्छा, वो कहीं पर छोटा मोटा पान का खोका लगा ले, सब्जी बेचले वो ज्यादा बढ़ी है, राजा तो रहेंगे, और सब्जी बेचना अगर इतना शर्मना काम है, या मतलब इतना वह है कि तो फिर आप सब् स्कतव रिखते हो, हाँ उसकी इच्छा है डॉक्टर बनने की, उसको डॉक्टर बनाओ, और ऐसा डॉक्टर बनाओ कि या डॉक्टर नहीं भी बन सके तो कोई फरक नी पढ़ता, नहीं तु डॉक्टर बनेगा तो डॉक्टर बनेगा, यह कहां से आ रहे है, डर को निकाल कुद अपने जीवन से यार कि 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 समझे कि कुछ नहीं रखा इन चीजों में अपनी लाइफ बर्बाद कर रहे हो मेरे मेरे से मिलने आते हैं करोड़ों पती लोग जिनके पास में करोड़ों रुप्या पड़ाए उनके चेहरे देखता हूं मैं मरे हुए चेहरे डरे हुए जिनदा लाश करोड़ों रुतिया पावर है मिल्व कनेक्शन नहीं से पार एक डर वह क्यों आते हैं क्योंकि कि यार ये चीज तुमारे में क्यों नहीं है När तुम्हारे पास तो ये सब कुछ नहीं तो आ मेरे पास नहीं है इसलिए मैं ड़ता नहीं मैं यह कहूंगो कि मैं इस बारे में सोचता नहीं मैं सोचता हूँ कि मैं अभी कैसे खुश रहूँ वर्तमान में जीना बहुत जरूरी है आगे की सोचो भविशे की मत सोचो यह मेरे को कल हाउस्किपिंग वाला आया वो लड़का फिलिपीन से है तो वो मैं को बोला करा सर आई वान्टो लिव लाइफ लाइफ लाइक यू ट्रैवलिंग इज माई ड्रैवलिंग इस माई ड्रीम मैंने का क्या प्लैनिंग है तरही आगी करा मैं कैनेडा जाओंगा विद फैमिली जाओंगा अच्छा अगरा काम करेगा ना करहां मैं इसको ट्रैवलिंग नहीं बोलते हैं इसको गुलामी बोलते हैं तो यहां भी गुलाम है तो फिलिपीन्स में भी गुलाम था तो तुम्हें दुभाई में मिलता है तुम यहां यहां से पैसा जादा च्राइडा में मिले के तो चैनेडा जाने सके प्राइव नहीं इसको पर लायन बोस्ते है पैसों के लिए पर लायन मोोस्ती कि एक बहतर लाइफ जीवन शैली के लिए पला है कि ट्रैवलिंग इसको बोलते मैं का मैं को देखा तुने यहां पर काम करते हूं करना नहीं मैं करते को मालू है मैं कब वापस जाओंगा करना नहीं मुझे भी नहीं मालू है जब मन भढ़ जाएगा जोला उठा के चल देंगे किसी के बाप का डर है जीवन का मतलब तो आना और जाना है जीवन से एक उम्र चुरानी है जिन्दगी और कुछ भी नहीं तेरी मेरी कहानी है आप लोग गुलाम हूँ क्या आप मानते हूँ कि आप फ्री मैन हूँ आजाद आदमी हूँ या तो आप पैसो के गुलाम हो तो फाइनेंशल फ्रीडम की तलाश वे भटकते हो अगर वो भी नहीं हो तो धरम के गुलाम हूँ बांधा हुआ है जकड़ा हुआ है धरम ने जकड़ा है समाज ने जकड़ा है पैसो ने जकड़ा है प्रतिस परदाने जकड़ा है, फ्रीमेन का हूँ, तूजा करनी है, मंदिर जाना है, आशिरवाद लेना है, माफी मांगनी है, पैसे खटा करनी है, फाइनेशल फ्रीडम का मतलब पैसे, अपने खर्चों से ज़्यादा पैसे होना नहीं होता है, फाइनेशल फ्रीडम का मतलब होता है कि आपका पैसे को लेकर करके सोची नहीं है, फराकी नहीं पड़ता है। कि और कुछ भी नहीं तेरी मेरी कहानी है। कहां संद मातमाओं बाबाओं के चक्कर में पड़े रहते हो, वो खुद तो गुलाम है। एक जैसे कपड़े पहनने पढ़ते हैं उनको, जिसमें उनकी पहचान बन चुकी है। एक तरह की बाते करनी पढ़ती है। कर सकते मेरी तरह बत्तमी जी से पाते है। निकाल के चूता मार सकते केसी के मुँमे। उनको बात करनी है, ऐसे करके, गर्दने ऐसे हिला के, एक पर्टिकुलर रंग के कपडे पेनके, या एक तरह के कपडे पेनके, एक ही तरह के शब्दों का इस्तमाल करना है, उनका मन नी करता हो, बेफकूफी जाल आए तो बत्तमीची से जवाब दे, गुस्षे में जवाब उनको गुस्त नहीं आता हो है पर वो बेच रहे ना अपने आपको उनको मालू में दुकानदारी खराब हो जाएगी मेरा यह कहने का मतलम है मेरे को उनसे कोई फरक नी पड़ता में आपसे कहा रहा हूं कि आप उनके पस जाते क्यों हो आप जाते हो आजाद होने के लिए पर जो आदमी खुद गुलाम है वो आपको आजादी कैसे सिखाएगा बाते बढ़िया कर सकता है वो तो दुनिया की हर धार्मी किताब पे अच्छी बाते लिखी है इसका मतलब क्या है और वो आपको बांध देती है ना किताब मैं हमेशा कहता हूँ जो अच्छी बाते हैं उनको पनाओ बाकी नहीं तो भाड़ में जाओ